एक perfect practice एक इंसान को perfect बना देती है। अगर आपको वाकई में गोल को अचीव करना है, in that case you have to focus on a perfect practice. जाओ मॉक टेस्ट दो, हर सात दिन में कम से कम एक मॉक टेस्ट जरूर दो। जितने क्वेश्चंस की practice कर सकते हो उतने practice करो। पिछले सालों के क्वेश्चन पेपर सोल्व करो, समझ में आ गया। मेंटी क्विज में रेगुलरली पार्टिसिपेट करो। जब मेंटी क्विज होते हैं, आपको पता है दो असिस्टेंट टीचर मेंटी क्विज कराते हैं, आपके मास्टर टीचर भी मेंटी क्विज कराते हैं। सो, जाओ रेगुलरली उन मेंटी क्विज में पार्टिसिपेट करो, सिर्फ क्वेश्चन पे फोकस करो, ट्राई करो उनके आंसर देने का एज सुन एज पॉसिबल। फिर चेक करो कि आप लोग सही होते हो कि नहीं होते हो। ये जो practice है जिसमें आप अपने आप को बेसिकली अपने आप को ही चेक कर रहे होते हो कि आपने कितना सही किया कितना गलत, ये आपकी रियल की है जो आपको अमेजिंगली इंप्रूव करवाएगी आपके एग्जाम में। समझ में आता है? सो, जो इंसान खुद ही ने सोच लिया हो कि भैया मेरे को खूब मेहनत करनी है, समझ में आ गया, जिस इंसान ने सोच लिया मेरे को खुद खूब मेहनत करनी है, मेरे को practice करनी है, वो क्वेश्चन की practice कर रहा है, एमसीक्यूज की practice कर रहा है, समझ में आ गया, अच्छे से practice कर रहा है। सो, जब वो इतने अच्छे से शिद्दत से practice कर रहा है, रेगुलरली practice करता है, वो एमसीक्यूज को सोल्व करता है, वो मॉक टेस्ट भी देता है, वो मेंटी क्विज भी सोल्व करता है, तो डेफिनेटली उसमें इंप्रूवमेंट तो आएगा ही। तो ये नंबर तीन है, practice मोर। जितना ज्यादा आप क्वेश्चन की practice करोगे, इनफैक्ट है ना, मैं आपको बताता हूं, कई बार ये तो कॉन्सेप्ट वैसे डायरेक्टली समझ में नहीं आता, लेकिन अगर आपने उस कॉन्सेप्ट पे अगर पांच सवाल सोल्व कर लिए, दस सवाल सोल्व कर लिए, तो वो कॉन्सेप्ट आपको अच्छे से समझ में आ जाएगी एक्चुअल में उसका मीनिंग क्या है, उसका लेना देना क्या है, वो पॉइंट है। तो जितने ज्यादा practice करोगे उतना अच्छा है।